पार्ट पाँच, गोलू का घर। गोलू एक छोटा सा प्यारा घोंघा था। वह एक बगीचे में रहता था। उसका बगीचा सूख गया था, इसलिए गोलू को दूसरी जगह जाना पड़ा। उसने सोचा, नई जगह सबसे न्यारी होनी चाहिए। मैं अब सबसे न्यारी जगह पर रहूँगा। उसके जैसी जगह कहीं और नहीं होगी। यह सोचकर गोलू नई जगह ढूँढने चल दिया। चलते चलते वह एक बड़े से बगीचे में पहुँचा। वहाँ सुंदर सुंदर फूल और कई तरह के पेड़ पौधे थे। पेड़ पौधों की हरी हरी पत्तियाँ देखकर गोलू खुश हो गया। उसे लगा कि अब उसे नई जगह मिल गई है। उसे अब बहुत दूर भी नहीं जाना पड़ेगा। फिर वह पौधों की पत्तियाँ खाने लगा। उसे पत्तियाँ बहुत स्वादिष्ट लगी। चटकारे लेकर उसने कई पत्तियाँ खा डाली। एक दिन बगीचे में अंकिता और यश खेल रहे थे। तभी उनकी माँ उन्हें बुलाने आई। अचानक माँ की नज़र पत्तियों पर पड़ी। उन्हें बहुत क्रोध आया। वे ज़ोर से चिल्लाई, इन पत्तियों को किसने खाया है? माँ की आवाज़ सुनकर गोलू डर गया। वह एक पत्ती के नीचे छिप गया जिससे कोई उसे देख न सके। गोलू बहुत देर तक उस पत्ती के नीचे छिपा रहा। थोड़ी देर बाद माँ अंकिता और यश को लेकर अंदर चली गईं। फिर गोलू जल्दी से बाहर आया। वह समझ गया कि यह जगह सुरक्षित नहीं है। वह उस बगीचे को छोड़कर चल दिया। धीरे धीरे रेंगता हुआ गोलू अब सेब के बाग में पहुँचा। वहाँ मीठे मीठे सेब लगे थे। वह सेब के पेड़ की पत्तियों को खाने के लिए उतावला होने लगा। पर वह माली की बड़ी बड़ी मूछें देखकर डर गया और आगे चल दिया। कुछ दूर जाकर उसे खूब सारे पेड़ पौधे दिखाई दिए। तभी अचानक उसे पानी की छप छप आवाज़ सुनाई दी। गोलू खुश होकर तेज़ी से उधर चल दिया। वहाँ उसे सुंदर झरना दिखाई दिया। झरने के आसपास खूब सारे पेड़ पौधे और फूल थे। वहाँ उसे अपने जैसे कई मित्र भी मिल गए। गोलू बहुत खुश हुआ। अब उसे वहाँ से कहीं नहीं जाना पड़ेगा। उसे एक न्यारी जगह मिल गई थी।